Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, जैसे कि तुम्हें पता है हम डाइजेशन पढ़ रहे थे और इससे प्रीवियस वीडियो में हमने बात की थी इंट्रोडक्शन की, कि Digestive system में इंट्रोडक्शन में कौन-कौन से पॉइंट्स हमें पढ़ने थे। आज हम बात करेंगे जो डाइजेशन होता है हमारे माउथ के अंदर, उसका प्रोसेस क्या-क्या है, किस तरीके से हमारे माउथ के अंदर डाइजेशन होता है, तो आज उसकी बात हम करने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, हमने खाने को इंटेक किया। इंटेक करने के बाद हम क्या करेंगे, तीस से उसको च्यू करेंगे, चबाएंगे और उससे क्या होगा, Saliva मिक्स होगा। जो हमारे डाइजेशन की प्रोसेस है यहीं से स्टार्ट हो जाती है। मतलब हमारा जो खाना है डाइजेस्ट होना हमारे माउथ से ही स्टार्ट हो जाता है। तो ये सबसे पहली लाइन मैंने यहाँ पर यही लिख रखी है, डाइजेशन ऑफ स्टार्च। लेकिन हमारे माउथ के अंदर खाना डाइजेस्ट तो हो रहा है, तुम्हें पता है जो बेसिक कंपोनेंट है जो डाइजेस्ट होते हैं हमारे खाने में वो कौन-कौन से हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन। ये तीन बेसिक कंपोनेंट है। तो इन तीनों बेसिक कंपोनेंट के अंदर भी जो स्टार्च है, मतलब जो कार्बोहाइड्रेट है, सिर्फ इसी का ही डाइजेशन होना स्टार्ट होता है हमारे माउथ के अंदर। लेकिन हाँ, सिर्फ इसी का नहीं, एक चीज़ और है जिसका डाइजेशन होता है, वो मैं तुम्हें अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, कंफ्यूज नहीं करूंगा। लेकिन जिसका सबसे ज़्यादा डाइजेशन होता है वो है हमारा कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट का जो डाइजेशन है वो स्टार्ट हो जाता है हमारे माउथ के अंदर ही with the help of salivary amylase, ये एंजाइम का नाम है, ठीक है। अब हम बात करेंगे सलाइवरी ग्लैंड की। जो सलाइवरी ग्लैंड है वो तीन टाइप के होते हैं। पहला आता है इसके अंदर पैरोटिड ग्लैंड, ठीक है, दूसरा आता है सब मैक्सिलरी सब मैंडिबुलर, तीसरा आता है सब लिंगुअल ग्लैंड। अगर हम बात करें पैरोटिड ग्लैंड की, पहले मैं तुम्हें इनकी लोकेशन दिखा देता हूँ ज़रा एक बार। Suppose this is basic structure बना देता हूँ उसमें एक इस तरीके से। यहाँ कहीं क्या होगा, हमारा ईयर होगा, ये ईयर हो गया इस तरीके से, ठीक है। अब देखो, अगर हम बात करते हैं पैरोटिड ग्लैंड की, तो पैरोटिड ग्लैंड यहाँ कहीं पर प्रेजेंट होता है इस तरीके से, और इसके अंदर से एक डक्ट निकलती है जो हमारी बक्कल कैविटी के अंदर ओपन होती है, और उस डक्ट का नाम है स्टीनसन्स डक्ट। तो हमारा जो पैरोटिड ग्लैंड है ये कहाँ प्रेजेंट है, ये हमारे चीक्स पर प्रेजेंट है, ईयर के पास, ठीक है। ये चीक्स पर प्रेजेंट होता है पैरोटिड ग्लैंड, और इसकी डक्ट का नाम क्या है, स्टीनसन्स डक्ट। तुम्हें ये सारी चीज़ें लर्न करनी है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। दूसरा ग्लैंड आता है इसके अंदर सब मैक्सिलरी सब मैंडिबुलर ग्लैंड। ये प्रेजेंट होता है हमारा लोअर जॉ के नीचे। यहाँ पर क्या प्रेजेंट होंगे, हमारे टीथ प्रेजेंट होंगे, और यहीं पर टंग प्रेजेंट होगी। ये हमारा अपर जॉ हो जाएगा, ये हमारा लोअर जॉ हो जाएगा, और यहाँ कहीं प्रेजेंट होगा हमारा सब मैक्सिलरी एंड सब मैंडिबुलर ग्लैंड।
इसके अंदर से जो डक्ट निकलती है उसका नाम है वार्टन डक्ट, ठीक है, ये चीज़ तुम्हें ध्यान रखनी है। अब तीसरा ग्लैंड है हमारा सबलिंगुअल ग्लैंड। सबलिंगुअल ग्लैंड हमारी टंग के नीचे होता है। हम टंग को लिंग, लिंगुआ भी कहते हैं या फिर लिंगुअल भी कहते हैं, और इसी के नाम से इस ग्लैंड का नाम रखा गया है। ये टंग के नीचे प्रेजेंट होता है ग्लैंड, और इसके अंदर से जो डक्ट निकलती है हमारी बक्कल कैविटी के अंदर जाकर ओपन होती है, उस डक्ट का नाम है डक्ट ऑफ रिविनस, ठीक है, बात क्लियर है। अब हम बात करेंगे Saliva के अंदर क्या-क्या प्रेजेंट होता है। अब ये जो तीनों ग्लैंड्स हैं, ये तीनों ग्लैंड्स अपना कुछ ना कुछ सेक्रेटरी प्रोडक्ट हमें देते हैं और उन्हीं के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो देखो, Saliva के अंदर सबसे पहली चीज़ प्रेजेंट होता है वाटर। जो Saliva रिलीज होता है उसके अंदर 99.9% वाटर ही प्रेजेंट होता है। बाकी जो 0.5% है वो हमारे एंजाइम्स होते हैं और कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले एंजाइम्स की, तो उसके अंदर एंजाइम्स कौन-कौन से होते हैं? उसके अंदर प्रेजेंट होता है जैसे कि अमाइलेज एंजाइम, जिसे हम सलाइवरी अमाइलेज भी बोलते हैं, और उसका दूसरा नाम है ptyalin, P H Y sorry P T Y A L I N, ptyalin enzyme, ठीक है। दूसरा प्रेजेंट होता है इसके अंदर लिंगुअल लाइपेस एंजाइम, ठीक है। Next one is lysozyme enzyme. और भी दो तीन तरह के एंजाइम होते हैं, लेकिन ये क्या है हमारे मेन एंजाइम है, सिलेबस में यही लिख रहा हूँ, ठीक है। एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। तीसरी चीज़ क्या प्रेजेंट होती है इसके अंदर? कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस का भी बहुत बड़ा रोल है, जैसे कि इसके अंदर प्रेजेंट होता है potassium, sodium, bicarbonate ion, chloride etcetera, ठीक है, ये प्रेजेंट होता है। मेनली सोडियम कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, क्लोरीन भी कम मात्रा में प्रेजेंट होता है, पोटेशियम और बाइकार्बोनेट ज़्यादा प्रेजेंट होता है। मैं तुम्हें अभी समझाने वाला हूँ कि ऐसा क्यों होता है, बात समझ आ रही है। तो ये क्या हो गया, हमारा कॉम्पोजिशन हो गया Saliva का। तो नॉर्मली ग्लूकोज हमारे Saliva में प्रेजेंट नहीं होता। अगर मैं तुम्हें इसकी थोड़ी अप्लाइड फिजियोलॉजी के बारे में बताऊँ, नॉर्मली हमारे Saliva में ग्लूकोज प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन जो डायबिटिक होता है, जो डायबिटिक मेलाइटस का पेशेंट होता है, उसके Saliva में प्रेजेंट होता है ग्लूकोज। कैसे प्रेजेंट होता है तुम्हें पता है डायबिटिक मेलाइटस क्या होता है? तो डायबिटीज़ मेलाइटस में क्या होता है, जैसे हमारा कोई सेल है, ठीक है, यहाँ पर ग्लूकोज है, यहाँ पर क्या है, सेल चैनल है जिसको हम बोलते हैं जी एल यू टी ग्लट। अब ये ग्लूकोज इस सेल के अंदर नहीं जा पाता क्योंकि इंसुलिन प्रेजेंट नहीं होता। इंसुलिन ही इस गेट को खोलता है जिसकी, जिसकी वजह से ग्लूकोज इस सेल के अंदर जाता है। अब क्या होगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में या एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में क्या प्रेजेंट होगा, ग्लूकोज होगा। तो ग्लूकोज क्या करता है, Saliva के अंदर एंटर कर जाता है। तो ये क्या है हमारी अप्लाइड फिजियोलॉजी में तुम एक पॉइंट ये भी लिख सकते हो, एग्जामिनर तुमसे इंप्रेस हो जाएगा कि नॉर्मली Saliva के अंदर प्रेजेंट नहीं होता ग्लूकोज, लेकिन डायबिटिक मेलाइटिस का जो पेशेंट होता है उसके Saliva में ग्लूकोज प्रेजेंट होता है, ठीक है, नॉर्मल सी चीज़ है। अब हमने पढ़ लिया इसका कॉम्पोजिशन Saliva का।
अब ये सारा Saliva यहाँ से कुछ सिक्रेटरी चीज़ निकली, वो इसके अंदर आ गई डक्ट के अंदर, यहाँ से निकली यहाँ पर आ गई, यहाँ से निकली इसके अंदर आ गई। फिर मेनली जो हमारी ओरल कैविटी है वो ओरल कैविटी के अंदर निकलेगी। लेकिन जब सिक्रेटरी प्रोडक्ट ग्लैंड से डक्ट के अंदर आते हैं, ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूँ, जब सिक्रेटरी प्रोडक्ट डक्ट से ग्लैंड के अंदर आते हैं तो उसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन होता है और उसी मॉडिफिकेशन को हम बोलते हैं Ductal modification. तो हम नेक्स्ट टॉपिक है हमारा जो हम इसमें पढ़ने वाले हैं वो है Ductal modification. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा ध्यान से समझना क्योंकि इससे पहले की बात सारी तुम्हें पता होंगी, लेकिन ये थोड़ी सी अलग चीज़ है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं Ductal modification. देखो होता क्या है इसके अंदर, मैं ज़रा एक डायग्राम बनाता हूँ जल्दी से। देखो होगा क्या, जो हमारे सलाइवरी सिक्रीशंस हैं, ये क्या है हमारी, ये हमारी डक्ट है, सलाइवरी डक्ट से है हमारी, ठीक है ना, सबके अंदर वही चीज़ चलती है। तो इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर एंट्री लेते हैं कौन-कौन, जैसे कि सोडियम आयन, क्लोरीन आयन और वाटर, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड ने क्या किया, इसका सिक्रीशन किया। अब ये किसके अंदर आ गए, हमारी सलाइवरी डक्ट के अंदर आ गए, सलाइवरी डक्ट के अंदर आ गए। इसके अंदर क्या होगा, अब कुछ मॉडिफिकेशंस होगा। अब मॉडिफिकेशन क्या होगा ज़रा उस पर ध्यान देना। ये जो इसकी, अ, मेम्ब्रेन है, डक्ट की जो मेम्ब्रेन है, ये परमिएबल होती है सोडियम के लिए, क्लोरीन के लिए, लेकिन इम्परमिएबल होती है वाटर के लिए। ध्यान देना, ये इम्परमिएबल होता है, होती है वाटर के लिए। तुम चाहो तो साइड में लिख सकते हो। अब होगा क्या, यहाँ से एक सोडियम आयन इससे बाहर जाएगा, बाहर कहाँ जाएगा, इंटरस्टिशियल फ्लूइड में जाएगा। ये सब क्या है यहाँ पर, इंटरस्टिशियल फ्लूइड है। तो एक सोडियम ने क्या किया, यहाँ छलांग मारी और सीधा चला गया इंटरस्टिशियल फ्लूइड में। अब इंटरस्टिशियल फ्लूइड में जो पोटेशियम था, इसने यहाँ से यहाँ जाने में एक कैरियर से बाइंड हुआ होगा और इसने अपनी एक एटीपी खर्च की होगी। अब उसी कैरियर ने एक पोटेशियम को बाहर से पकड़कर अंदर डाल दिया, किसके अंदर, सलाइवरी डक्ट के अंदर। तो होगा क्या, एक पोटेशियम, एक, एक सोडियम बाहर गया और एक पोटेशियम वापस आ गया, ठीक है। ऐसे ही होता है क्लोरीन के साथ में, एक क्लोरीन आयन यहाँ से बाहर जाएगा और जैसे ही ये बाहर जाएगा तो बाहर प्रेजेंट होगा क्या, बताओ जल्दी सोचो, बाइकार्बोनेट आयन। अगर तुमने सही, अगर तुमने यही सोचा है तो यही सही आंसर है, बाइकार्बोनेट आयन। तो जो बाइकार्बोनेट आयन है ये यहाँ से फिर अंदर आ जाएगा, H C O three minus.
ठीक है। और वाटर क्या है, इम्परमिएबल है, तो वाटर यहाँ से बाहर नहीं निकल सकता, वाटर यहाँ से बाहर नहीं निकल सकता। तो Ductal modification के बाद में जो हमें ज़्यादा अमाउंट में मिलेगा यहाँ पर, वो क्या-क्या मिलेगा? एक मिलेगा हमें पोटेशियम, दूसरा बाइकार्बोनेट आयन और वाटर। अब ज़रूरी नहीं है कि सारा ही सोडियम बाहर चला जाएगा, कुछ अमाउंट में सोडियम और क्लोरीन भी मिलेगा। मैंने यहाँ पर लिखा है ना कॉम्पोजिशन ऑफ Saliva, तो यहाँ पर सोडियम भी है और क्लोरीन भी है, कुछ अमाउंट में प्रेजेंट है, लेकिन ज़्यादा पोटेशियम बाइकार्बोनेट प्रेजेंट होता है। बात क्लियर है? तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम? तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं Ductal modification. अब देखो, अब मैं तुम्हें बताता हूँ थोड़ी सी अप्लाइड फिजियोलॉजी के बारे में। सपोज करो किसी पेशेंट के अंदर Ductal modification फेल हो गया, ठीक है, क्या हुआ, Ductal modification फेल्ड हो गया। अब जब Ductal modification फेल हो जाएगा तो उसके Saliva के अंदर क्या ज़्यादा प्रेजेंट होगा, सोडियम ज़्यादा प्रेजेंट होगा और क्लोरीन ज़्यादा प्रेजेंट होगा। और उसके तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, इस कंडीशन को हम बोलते हैं साइलोरिया, ठीक है, इस कंडीशन को हम बोलते हैं साइलोरिया। ये भी तुम ध्यान रखना, ये भी मतलब इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये पता होनी चाहिए तुम्हें। जैसे मैंने अभी अप्लाइड फिजियोलॉजी में बताया तुम्हें डायबिटिक मेलाइटस का एग्जांपल, इसी तरीके से ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, ये भी तुम्हें याद होनी चाहिए। एग्जाम के लिए तो तुम पढ़ ही रहे हो, लेकिन अपनी नॉलेज के लिए पढ़ रहे हो, जिससे तुम्हारी नॉलेज बूस्ट हो। तो अब तक हमने क्या पढ़ लिया, सलाइवरी ग्लैंड के बारे में पढ़ लिया, तीन टाइप के होते हैं, कॉम्पोजिशन पढ़ लिया और हमने पढ़ लिया Ductal modification. यहाँ पर एक एंजाइम और लिखा है जिसका नाम है लाइसोजाइम एंजाइम। तो लाइसोजाइम एंजाइम क्या होता है, ये बैक्टीरियोसिडल होता है, ठीक है। इसके बारे में भी लिख दो ज़रा एक दो लाइन, अच्छा सा लगेगा। तो ये, ये क्या है हमारा लाइसोजाइम एंजाइम है। लाइसोजाइम एंजाइम क्या होता है, बैक्टीरियोसिडल होता है। अब ये बैक्टीरिया को मारता कैसे है, सिडल मतलब मारना और बैक्टीरियल मतलब बैक्टीरिया को मारना। अब ये मारता कैसे है, तो ये एक्टिवेट करता है थायोसाइनाइड आयन को, थायोसाइनेट आयन को सॉरी। तो ये एक्टिवेट करता है थायोसाइनेट आयन को। अब थायोसाइनेट आयन क्या होते हैं, फॉर्मूला उसका इलेवन ट्वेल्व तुमने केमिस्ट्री पढ़ी है, जल्दी से बताओ तीन सेकंड के अंदर क्या हो सकता है इसका फॉर्मूला, थायोसाइनेट आयन। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, ये एक्टिवेट करता है थायोसाइनेट आयन को। अगर तुमने यही सोचा है एस सी एन माइनस, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताओ कि तुमने सही सोचा है नहीं सोचा, मैं तुम्हें रिप्लाई दूंगा। और अब मेरी विशेष तुम सबके साथ में है, मतलब तुमने अच्छे से पढ़ रखा है पहले, ठीक है। नहीं पढ़ रखा है तो कोई बात नहीं, चल जाएगा, क्योंकि ये चीज़ स्किप हो जाती है जब हम छोड़ देते हैं क्लासेस वगैरह, केमिस्ट्री वगैरह छोड़ देते हैं तो स्किप हो जाती है माइंड से। लेकिन अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है। तो लाइसोजाइम एक्टिवेट करता है थायोसाइनेट आयन और ये क्या करती है, जाकर बैक्टीरिया को किल कर देती है। इसलिए लाइसोजाइम को क्या बोलते हैं हम, बैक्टीरियोसिडल। इतनी बात समझ आई। हम चलते हैं आगे। इसके बाद देखो, जब हमारा फूड माउथ के अंदर होता है और Saliva से मिक्स हो जाता है तब उसको हम बोलते हैं बोलस।
जब हमारा फूड माउथ के अंदर होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, बोलस बोलेंगे। ये बात I know तुम्हें सबको पता होगी, ठीक है। हम बात करते हैं इसके एक्शन की। ये क्या करता है, जैसे हमारी बॉडी के अंदर स्टार्च है, किसके एक्शन की हम बात करेंगे यहाँ पर, एंजाइम्स के, जो सलाइवरी एंजाइम्स है उसके फंक्शन की बात करने वाले हैं। तो हमारी बॉडी के जो हमने स्टार्च खाया, ये स्टार्च के ऊपर एक्ट करता है ptyalin enzyme. Ptyalin enzyme act करेगा। पीएच और टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। जितने भी एंजाइम हमारी बॉडी के अंदर सब पीएच और टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं, ध्यान रखना। अब ये क्या करेगा, स्टार्च को कन्वर्ट कर देगा स्मॉलर मॉलिक्यूल में, जैसे कि माल्टोज वगैरह। जो हमारी स्टार्च होती है ये होती है पॉलीसेकेराइड, और ये पॉलीसेकेराइड से इसको डायासेकेराइड के अंदर कन्वर्ट कर देगा। लगभग माउथ के अंदर 30% कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन हो जाता है, ध्यान रखना। लेकिन दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ प्रेजेंट होती है इसके अंदर lingual lipase. Lingual lipase, lingual lipase किसको डाइजेस्ट करेगी, फैट को डाइजेस्ट करेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा स्मॉल अमाउंट में, बस थोड़ा सा ही फैट डाइजेस्ट हो पाता है हमारे माउथ के अंदर with the help of lingual lipase enzyme. अगर कोई तुमसे पूछे कि फैट का डाइजेशन कहाँ स्टार्ट होता है, तो मैक्सिमम लोगों का आंसर होता है इंटेस्टाइन में होता है। जब हम जनरली बात करें तो फैट का डाइजेशन इंटेस्टाइन के अंदर ही होता है, लेकिन हल्का सा लेस देन 1% या 1% डाइजेशन जो है माउथ के अंदर भी हो जाता है फैट का, क्योंकि हमारे माउथ के अंदर जो Saliva है उसके अंदर प्रेजेंट होता है लिंगुअल लाइपेज एंजाइम। बात क्लियर है? तो हमने यहाँ पर सारे पॉइंट कवर कर लिए हैं, बस एक पॉइंट बचा है, वो है रेगुलेशन ऑफ सलाइवरी सिक्रीशन। ठीक है, चलो ये भी कवर कर लेते हैं, फिर हमारा ये पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट है हमारा रेगुलेशन ऑफ सलाइवरी सिक्रेशन। अब इसके अंदर देखो, जो इसका रेगुलेशन होता है, मतलब इसकी सप्लाई किस किस से होती है, तो इसकी सप्लाई होती है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, मतलब पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स और सिंपैथेटिक फाइबर, सिंपैथेटिक फाइबर्स और पैरासिम्पैथेटिक फाइबर से इसकी सप्लाई होती है। जो सिंपैथेटिक फाइबर होते हैं वो करवाते हैं सिक्रीशन, तो इट कॉज सिक्रीशन। और जो पैरासिम्पैथेटिक फाइबर होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्टॉपेज ऑफ Saliva सिक्रीशन, तो ये स्टॉपेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो बात क्लियर हुई? तो आज की वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं अपनी। अब इसके नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे स्टमक के अंदर खाने का क्या होता है। अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपना फीडबैक मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, और अगर मेरे चैनल पर अभी विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much guys.